पुलिस डिपार्टमेंट जो महाराष्ट्र पुलिस का है है तो एक्चुअली इंसान ही ना। प्रॉब्लम कहाँ आई है कि अगर ऊपर वाले उनके ऊपर दबाव देंगे तो पुलिस वाला अपनी वर्दी तो बचाएगा। और जहाँ तक रही उस साइकोलॉजिस्ट की बात, मैं खुद एक साइकोलॉजिस्ट हूँ, मैंने तो आज तक कभी किसी को डोज नहीं दिया। मेरे कितने केसेस है आज तक, कितने केस मेरे मीडिया में? क्या ये हमारी प्रोफेशनल एथिक्स है कि हम अपने केसेस को विदाउट कोर्ट ऑर्डर के बाहर नहीं कर सकते? तो कैसे बरखा दत्त लेकर आई इस चीज को बाहर? क्या बरखा दत्त के ऊपर ये क्वेश्चन नहीं होना चाहिए? ये एक मोडस ऑपरेंडी होती है। अगर आप देखें दिया दिव्या भारती का भी अगर आप केस निकाल कर देखें, उसके अंदर भी उसको फेंक दिया जाता है। कौन से ऐसे लोग हैं जो वहां से कितने परवीन बाबी के केस के अंदर भी चीजें आई हैं। तो आप देखिए अगर ये मोडस ऑपरेंडी है, आप कोई भी देखेंगे suicide is a right way of doing it. Maharashtra Maharashtra की गवर्नमेंट से, ठाकरे की गवर्नमेंट से मैं भी सवाल पूछती हूँ, आदित्य ठाकरे का नाम क्यों है? क्या आप बताइए, क्या आदित्य ठाकरे को बचाने के लिए ये पूरा, ताकि उसकी इमेज अच्छी बनी रहे, क्या ये सारा गेम उसकी वजह से भी है? तो ये आप लोग को सोचना है। सोचने के लिए बातें बहुत है। जितना दबाएंगे आप लोग हमें, जितना दबाएंगे उतनी आवाज बुलंद होगी एसएसआर के लिए। और हम लोग जब तक इस चीज का सॉल्यूशन नहीं निकल जाएगा, पूरी बात निकल के सामने नहीं आ जाएगी, तब तक हम चुप नहीं बैठेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Shining India, मैं आपके साथ जितेंद्र शुक्ला। सुशांत सिंह मामले में सुप्रीम कोर्ट में चली कार्रवाई पर कई चीज़ें सामने आई, जैसे कि अभी तक मुंबई पुलिस द्वारा कोई एफआईआर दर्ज नहीं की गई और सवाल ये उठता है कि कोई एफआईआर नहीं तो जांच किस बात की हुई। और रिया चक्रवर्ती का ये कहना कि मीडिया ट्रायल नहीं होना चाहिए और उनके वकील द्वारा ये कह-, कहा जाना कि जो बिहार में एफआईआर हुई है उसे मुंबई ट्रांसफ़र कर दिया जाए और सीबीआई की जांच से बार-बार भागने की कोशिश करना। तो सवाल यही उठता है कि आखिर जांच से इतनी आपत्ति क्यों हो रही है। इसी पर चर्चा करने के लिए इस समय हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट की माननीय वकील अनुजा कपूर जी जुड़ी हुई हैं। मैम से जानेंगे इस सारे मुद्दे के बारे में मैम की क्या राय है। मैम, सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। मैम, ये जो सब चल रहा है, अब सुप्रीम कोर्ट में जब कार्रवाई हुई तो ये चीज़ें निकल कर आना, मैम एफआईआर तक अभी तक दर्ज नहीं हुई इतने दिन हो जाने के बाद भी।
बिल्कुल, ये जो आपने अभी बहुत बारीकी से इस पूरे केस को समझाने की कोशिश करी है, यही कहीं ना कहीं एक्चुअली हो रहा है। सीबीआई की मांग हम सब लोग करते नहीं, क्योंकि मैं एक सोशल एक्टिविस्ट भी हूँ, एक Criminal Psychologist हूँ, तो क्राइम को बहुत गहरीकी से समझ पाती हूँ और, और क्या प्रोफाइलिंग है इसको भी समझ पाती हूँ कि किस तरीके से कौन से लोग इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं, क्या पैटर्न बन रहा है, क्या इवेंट्स हो रहे हैं। तो ये भी एक के साथ में जुड़ते हैं कि नहीं जुड़ते, क्योंकि जो पुलिस जोड़ना चाह रही थी महाराष्ट्र की, वो जुड़ नहीं रहा था हमारे लिए, और क्योंकि वो हमारे साथ जुड़ नहीं रहा था, इसी वजह से इस चीज़ की आगे मांग हुई।
बिहार के जुरिडिक्शन, ये एक जो बात सामने आ रही है, यही चीज़ हमने निर्भया के केस में भी देखी थी। देखिए, जब आपको काम ना करना हो तो आप जुरिडिक्शन का गेम प्ले कर सकते हैं। ज़ीरो एफआईआर एक ऐसी चीज़ें हैं कि जो कहीं से भी हुई जा सकती हैं। अगर सपोज बिहार ने कॉग्निजेंस लेकर ज़ीरो एफआईआर लॉन्च कर दी होती, तब क्या कहते? तब वो जायज़ है, है ना, तब वो जायज़ है, क्योंकि वो वहाँ का एरिया आ जाएगा, ज़ीरो एफआईआर हो जाएगी। अब क्योंकि ज़ीरो एफआईआर वो इसलिए चाह रहे थे ताकि ज़ीरो एफआईआर जैसे ही होगी तो वो कॉज ऑफ एक्शन जहाँ पर हुआ है वहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएगी। अब यहाँ पे क्या हुआ, जिस दिन 14 जून को सुशांत की जब मौत होती है, उसी टाइम पर कुछ ऐसी चीज़ें घटती हैं जो नहीं होनी चाहिए, जो एक आम आदमी के साथ नहीं होती सुसाइड के टाइम पर। आप जब सुसाइड के सीन ऑफ क्राइम पर जाते हैं तो वहाँ पर आप बॉडी को लटका हुआ देखते हैं, उसके पिक्चर्स खींचते हैं। आज तक, आज तक नीदर इन मीडिया, क्योंकि उस दौरान पर मीडिया में फौरन वहीं पर पुलिस भी लोग खड़ी थी और किसी पुलिस वाले ने इस बात को वायरल कर दिया जब उसकी बॉडी पलंग पर लटाई हुई है और वो वाली फोटोग्राफ को वायरल कर रहे हैं। आज उसी फोटोग्राफ से ये भी कटघरे में खड़े हो गए, क्योंकि उसको जब हमने बहुत गहराई से देख रहे तो बहुत चीज़ें सामने नजर आ रही हैं। तो फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स भी उस पर बात करते हैं और उसको देखते हैं और बात करने की कोशिश कर रहे हैं। कहीं ना कहीं पुलिस डिपार्टमेंट जो महाराष्ट्र पुलिस का है, है तो एक्चुअली इंसान ही ना। प्रॉब्लम कहाँ आई है कि अगर ऊपर वाले उनके ऊपर दबाव देंगे तो पुलिस वाला अपनी वर्दी तो बचाएगा, ट्रांसफ़र थोड़ी नहीं करा लेगा। यहाँ पर छोटे मोटे खिलाड़ी नहीं है इस गेम के अंदर, इसके अंदर बहुत बड़े बड़े खिलाड़ी हैं। तो जब ठाकरे परिवार के लोग शामिल हों तो पुलिस का जो सीपी भी होगा वो क्या करेगा महाराष्ट्र पुलिस का? उसके ऊपर तो ऑर्डर्स है ना कि काम, क्योंकि पुलिस तो स्टेट के अंदर है। तो क्या हुआ, जहां पर हम लोगों ने कई जगहों पर देखा है कि पुलिस जो है वो एक साथ आकर बात कर लेती है। कई जगहों पर ऐसा होता है कि एक दूसरे को इन्वेस्टिगेट के अंदर हेल्प कर दिया जाता है, चाहे उसकी वहां पर जुरिडिक्शन हो, पर इन्वेस्टिगेशन में इस तरीके से बिहार पुलिस का जब आ, एक ऑफिसर वहां जाता है उसको क्वारंटाइन कर देते हैं, बाकियों के ऊपर, पांचों के ऊपर जो इस केस को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं उनके ऊपर एफआईआर लॉन्च हो जाती है पुलिस वालों के ऊपर। क्या आपने इस तरीके का क्लासिक केस कभी देखा जहां पर पुलिस वालों के ऊपर पुलिस वाले एफआईआर कर रहे हैं या पॉलिटिशियंस को एफआईआर कर रहे हैं, जहां पर आप इन्वेस्टिगेशन को मना किया जाए?
मुद्दा क्या है? क्या मुद्दा है यहाँ पर कि हम सुशांत के मर्डरर्स को ढूंढें? क्या वो मर्डर है? क्या वो सुसाइड है? वो कैसे सामने आएगा? वो तभी सामने आएगा अगर राइट क्वेश्चंस आ रहे हैं। राइट क्वेश्चंस क्यों निकाले जा रहे हैं और क्यों नहीं एक आम आदमी के हलक से ये उतर रहा है कि ये सुसाइड है? क्यों नहीं ये लोग मांग रहे हैं कि यहाँ पर लोग कहते हैं रिया बेचारी है, रिया अगर कहीं पर कोई कांड कर देगी, उसके साथ जिस तरीके से बर्बरता हो रही है, she is been traumatised, Rhea अगर सुसाइड कमिट कर देगी या एंड के अंदर रिया ये एक्विटल में आ जाएगी, तो क्या आप लोग रिया से मीडिया जितनी है जो ट्रायल कर रही है, क्या वो लोग या वो पैनलिस्ट जो बैठे हैं वो लोग ट्रायल कर रहे हैं उसका आउट ऑफ द कोर्ट, क्या वो रिया से माफी मांगेगी? यहाँ पर माफी मांगने की बात नहीं है, बात है ये समझने की कि क्या ऐसी चीजें हैं पहले पॉइंट से कि जहाँ पर हम लोग अपने फर्स्ट लेवल पे वो फट फ्रंट फुट पर आ गए। क्यों हमें फ्रंट फुट पे आना पड़ा जहाँ पर दिशा भी मर गई थी? दिशा का भी केस अब उठ रहा है क्योंकि धीरे धीरे दिशा वालों की बातें भी अभी सामने आई, क्योंकि उस वक्त भी उसकी मौत को दबा दिया गया था। आज इस केस में दो और भी ऐसे लोग थे जिनकी मौतें हो जाती हैं, उसके दोस्त सुशांत के, उस केस को भी दबा दिया गया था। क्या इसके अंदर ये जो दबाने की प्रक्रिया है, क्या ये एक एनर्जी है जो ऐसी बाहर निकली है, जो लोगों के थ्रू निकली है, जो सच्चाई और मांग की बात कर रही है? क्यों इतनी जनता पागलों की तरह सपोर्ट में खड़ी है? क्या ये एक बात का अंदाजा नहीं है? आज जिस मीडिया ट्रायल की बात ये लोग करते हैं, तो क्या उसी मीडिया ने जसिका लाल को इंसाफ नहीं दिलाया, निर्भया को इंसाफ नहीं दिलाया? आज जिन चैनलों के ऊपर आज हम उंगलियाँ उठा रहे हैं, क्या उन्हीं चैनल पर अगर आपके साथ कुछ हो जाएगा तो क्या आप उस चैनल के पास जाकर नहीं बोलेंगे? क्या इन्हीं मीडिया वालों की हेल्प नहीं मांगेंगे? क्या ये जो पॉलिटिशियंस जो आज बात कर रहे हैं, क्या अपने घर में जो भी कांड करते हैं या जो भी आ, आगे पॉलिटिकली आगे आना चाहते हैं और मीडिया वालों को बुलाते हैं और उनको अपने साथ में पपेट की तरह यूज करते हैं, तो क्या उस वक्त मीडिया ट्रायल इन्हें समझ में नहीं आता?
मगर मैम जो ये ट्रायल हो रहा है, आप देखिए अर्नब गोस्वामी पे नाराज़गी जताई जाती है एनसीपी प्रमुख के द्वारा, मगर कुछ पत्रकार ये भी हैं, राजदीप सरदेसाई हो गए, वो कहते हैं इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे सुशांत सिंह राजपूत कि उनको इतनी वैल्यू दी जाए। एक और पत्रकार निकल के आती हैं, वो तो उनके जो साइकेट्रिस्ट हैं उनसे इंटरव्यू ले, लेकर आ जाती हैं और उनको पूरा का पूरा पागल साबित करने की कोशिश होती है। एक द प्रिंट की पत्रकार हैं, वो कमेंट करके कहती हैं कि वो बड़े शहर की गर्लफ्रेंड थी, इससे परिवार को परेशानी होती थी, वो परिवार का श्रवण कुमार बनकर रह गया था। जिस तरीके से सारी चीज़ें हो रही हैं।
मैं समझ गई आपके इशारे सारे। ये जितने जर्नलिस्ट हैं जो यहाँ पर आए हैं वो ये भूल गए हैं कि वो भी पहले कुछ नहीं थे।
हम्म।
वो भी पहले कुछ नहीं थे और उनको भी यहाँ तक पहुँचाने वाले हम ही लोग हैं। ये जिन आम जनता जिनको आप कहते हो कि कोई कुछ नहीं है, वो भी कुछ नहीं थे। पैदा हुए थे तो पैदा होते ही वो बरखा दत्त और राजीव सरदेसाई और आ, कोई और नहीं बनकर सामने आ गए। तो इसलिए ये देखना बहुत ज़रूरी है कि आप इस तरीके की हल्की टिप्पणी करके जो मर गया है उसकी आत्मा को शांति ना देते हुए, उसकी सच्चाई को ना बयां करते हुए, क्योंकि अगर कोई आदमी के साथ मर्डर है या सुसाइड, आने दीजिए सामने ना, आप लोग क्यों और रिया भी या और जिन जिन के नाम अक्यूज्ड हैं वो क्यों इतने डेस्परेट हैं कि वो मीडिया के अंदर खुद उस मीडिया ट्रायल का हिस्सा बन रहे हैं और क्यों उसके अंदर आकर वो ये बात अपने ही आ, सारे डॉक्यूमेंट्स रिलीज करने लग गए हैं, क्यों वो खुद इसके पार्ट बन गए? तो रुके ना, वो लोग बात करेंगे आगे जाकर हम कोर्ट के अंदर, कोर्ट क्यों नहीं उनका फिर कॉग्निजेंस लेगा? लेगा ना। तो आप वेट कीजिए, आप मीडिया के अंदर खुद बताने लग गए हैं, मीडिया तो अपना काम करेगी ही करेगी। आर्टिकल 19 है कॉन्स्टिट्यूशन का, मीडिया है और मीडिया बोलती है, और ये लड़ाई मीडिया की सुप्रीम कोर्ट में हमेशा से चलती आई है, ये आज की बात नहीं है। और रिया का भी केस अगर सामने है तो रिया का ही नाम सामने क्यों आ रहा है? क्या इसको कह रहे हैं कि वो वीक फ्रंट है? क्या वीक फ्रंट है वो एक ही साल में आया? लोग कहते हैं कि रिया का जो भी रहा वो सुशांत उसके ऊपर पैसा खर्चा करता था, नहीं करता था, उसके पूरे अकाउंट से करता था, नहीं करता था। रिया बड़े अच्छे खानदान से थी, करोड़पति खानदान से थी, रिया का उसके ऊपर कुछ भी कर सकता था, प्राइवेट में कुछ भी कर सकता था, तो सबकी आत्महत्या तो नहीं होती, सबके मरने तो नहीं मरते। इस केस के अंदर रिया इसलिए इन्वॉल्व है क्योंकि उसके बॉयफ्रेंड की आत्महत्या हो जाती है। कब? जब वो एफआईआर लॉन्च करवाता है कि मेरे ऊपर इस तरीके से मैं मर जाऊंगा या मेरे को कहीं परेशानी है, मुझे बचा लो। क्या उस एफआईआर के ऊपर जब सुशांत केस के उन लोगों ने एफआईआर लॉन्च करवाई थी तो क्या वहां पर उसमें कहीं पर भी देखा गया था कि उसके ऊपर कोई भी फौरन उसके बाद कुछ टाइम बाद वो आदमी मर जाता है? क्यों उसका ये पैटर्न दिखाता है, पचास पचास बार अपने सिम को बदल रहा है, क्यों वो रातों को उसमें सोचता है, सोता है? और जहां तक रही उस साइकोलॉजिस्ट की बात, मैं खुद एक साइकोलॉजिस्ट हूं, मैंने तो आज तक कभी किसी को डोज नहीं दिया। मेरे कितने केसेस है आज तक, कितने केस मेरे मीडिया में? क्या ये हमारी प्रोफेशनल एथिक्स है कि हम अपने केसेस को विदाउट कोर्ट ऑर्डर के बाहर नहीं कर सकते? तो कैसे बरखा दत्त लेकर आई इस चीज को बाहर? क्या बरखा दत्त के ऊपर ये क्वेश्चन नहीं होना चाहिए? आज आप अर्नब गोस्वामी के ऊपर बोल देंगे या आप दो चीजें और किसी को बोल देंगे, ये कंगना रनौत को टारगेट कर देंगे, मुझे टारगेट कर देंगे, दो लोगों को और टारगेट कर देंगे, आपके ऊपर सुई क्यों नहीं खड़ी हो रही? क्या आप पॉलिटिकली बात कर रही हैं? क्या आपके ऊपर सुई नहीं आती? क्या राजीव सरदेसाई को कहीं ना कहीं पॉलिटिकल विंग में आना है?
वो क्यों बात कर रहा है? क्या आज आज शेखर सुमन के बारे में बात होती तो कहते जी वो शिवसेना या किसके साथ खड़े हो गए। आज रिया जब पहले सीबीआई की बात कर रही थी, अचानक से सीबीआई को उसको लगता है कि सीबीआई नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? अब सीबीआई नहीं होना चाहिए, महाराष्ट्र पुलिस करेगी। अरे आप महाराष्ट्र पुलिस के साथ क्या बातें कर रही थी फोनों पे?
वो कह रही है बिहार, बिहार में जी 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 जी।
फोन पे क्या बात कर रही थी आप फोन पर? आप क्यों वो दो आउटगोइंग और इनकमिंग के सिचुएशन चल रहा था, क्यों आपने कार्बन कॉपी रखकर, क्यों कार्बन कॉपी रखकर आपने डॉक्यूमेंट को फोर्ज किया? क्या नजर नहीं आ रहा हम लोगों को? क्या वो अगर डॉक्यूमेंट की फोर्ज, अगर जांच हो फोरेंसिक तो उसके अंदर नजर आएगा कि डॉक्यूमेंट्स को किस तरीके से फोर्ज किया गया, इसने अपनी हैंडराइटिंग से लिखा है। वो ग्रेटिट्यूड शब्द अब तो सबको नजर आ गया है कि वो चीजें किस तरीके से सामने आ रही हैं।
यही चीज़ है मैम, सुशांत सिंह के जो वकील, जो उनके पिताजी के वकील हैं, उन्होंने कहा है सुशांत सिंह के शरीर पर उस समय कई प्रकार की चोटें थी और उसका ठीक तरीके से जांच ना होना, और फिर इनके वकील द्वारा यह कह दिया जाना कि उनके पिताजी के कान भरे गए हैं, बिहार में बहुत जल्द चुनाव है, कोई बीजेपी के नेता हैं उनके द्वारा उनके कान भरे गए हैं और बिहार चुनाव होने के बाद ये सब शांत हो जाएगा।
हाँ।
ये सिर्फ बिहार में इसका फायदा लेने के लिए ये सारी चीज़ें करी जा रही हैं।
देखिए ऐसा है, बिहार में चुनाव है या नहीं, चुनाव से बहुत चीजें, बहुत सी ए एन आर सी भी चुनाव से रिलेटेड ही चल रहा था यहाँ पे हमारी दिल्ली में, बहुत कुछ बहुत चीजें होती हैं, पर आप इसके अंदर ये मत भूलिए यहाँ पर लाशें लग गई हैं, लाशें, और वो जो ला, लाशें हैं, जो मौत हुई है, उनका जुम्मेवार कौन है और उस, उसका जुम्मेवार, उसका सच कौन निकालेगा? सुप्रीम कोर्ट को तो कोई इलेक्शन नहीं लड़ना ना, तो सुप्रीम कोर्ट अपने क्वेश्चन ऑफ लॉ जो सामने आया है कि सीबीआई जो है वो इसके ज्यूरिडिक्शन में आती है नहीं आती, वो सीबीआई की बात सुप्रीम कोर्ट निकालेगा। और जहां तक रही महाराष्ट्र को परेशानी होने की, तो उनका अपने एजेंडाज हैं, वो अपने एजेंडाज को सुलझा ले। आप कन्फेस्टिगेट करते, आपने जब सुशांत में अंदर घुसते ही आप उसको कह रहे हैं, क्योंकि जब आपका डीजीपी और आपके डीसीपी ऑलरेडी बात कर रहे हैं उससे, ऑलरेडी रिया चक्रवर्ती से बात हो रही है, आप ऑलरेडी आप कह रहे हैं फोन पे इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, कौन फोन पे? मारे तो एक आम आदमी के तो फोन पे इन्वेस्टिगेशन नहीं होती।
मगर मैम इस पे तो एफआईआर तक नहीं हुआ था, तो किस बात की इन्वेस्टिगेशन चल रही थी? बिना बिना एफआईआर के कर सकते हैं क्या?
अरे एफआईआर क्या, आप आप एफआईआर के लिए सस्पेक्ट मांगना जरूरी है ना, तो रिया सस्पेक्ट ही कहाँ है ये भी तो देखना है ना। आप उसका फोन इन्वेस्टिगेट करते हो उसी तरीके से, ये निठारी केस की तरह, ये आपके आरुषि केस की तरह, उसके अंदर भी नोएडा पुलिस ने सारा कांड कर दिया। क्यों पुलिस वाले इस तरीके के काम करते हैं? ऑलरेडी आप लोगों को क्या करना चाहिए? हम लोग बिहार पुलिस के भी फॉर और अगेंस्ट में नहीं है, हम लोग भी चाहते हैं कि पुलिस वालों के नज़र हम लोग हम लोग भी उनको उसी आ, आ, एक ह्यूमैनिटी की तरफ से देखें, पर क्या आप लोग भी हमें एज ए ह्यूमन देखते हैं? क्या आप लोग इन्वेस्टिगेट कर पाते हैं? आप सच्चे मन से बताइए, क्या आप पॉलिटिकल विल के अंदर फंसे नहीं हैं? महाराष्ट्र पुलिस की क्या प्रॉब्लम है? क्यों नहीं उदय ठाकरे को वो जवाब दे पा रहे? आप ही का एक कांस्टेबल निकल के बाहर आता है। अब आप ये भी कहेंगे कि वो कांस्टेबल नहीं था, वो कोई और था।
सर कितना अपने आपकी भी फैमिली को बचाने के लिए आप लोग ये कर रहे हैं ना, ये तभी ये सिचुएशन सामने आई है। आप लोग इतने खुद में डरे हुए हैं, अगर पुलिस ही डर जाएगी तो सच की बुनियाद कौन लेकर आएगा?
मैम, सवाल ये भी उठता है कि जो दिशा सालियान वाला मामला है उसमें बताया जा रहा है कि जो डेड बॉडी थी कुछ कुछ चीज़ें निकल कर सामने आई हैं कि वो न्यूड कंडीशन में थी। अगर कोई सुसाइड भी करता है तो वो न्यूड कंडीशन में, उसके कुछ दिन बाद सुशांत सिंह राजपूत की भी हत्या हत्या या जो कहा जा रहा है सुसाइड महाराष्ट्र पुलिस के द्वारा कही जा रही है, और जो बिहार के उनके वकील उनके पिताजी के वो कह रहे हैं कि निर्मम हत्या करी गई है। दिशा के मामले को कह देना आत्महत्या है, फिर इस मामले को कह देना आत्महत्या है, हर चीज़ को लेकर आत्महत्या, इतनी चीज़ें होती हैं। वो खुद कहते हैं कि मुझे खतरा है, फिर भी आत्महत्या का ही।
देखिए, ये एक मोडस ऑपरेंडी होती है। अगर आप देखें दिया दिव्या भारती का भी अगर आप केस निकाल कर देखें, उसके अंदर भी उसको फेंक दिया जाता है। कौन से ऐसे लोग हैं जो वहां से, कितने परवीन बाबी के केस के अंदर भी चीजें आई हैं। तो आप देखिए, अगर ये मोडस ऑपरेंडी है, आप कोई भी देखेंगे suicide is a right way of doing it, या धक्का दे देना is the right way of doing it. और इसके अंदर जब भी लोग बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग होते हैं, वो कोई भी केस कभी भी सॉल्व नहीं हो पाता। शशि थरूर का केस, सुनंदा पुष्कर, अर्नब गोस्वामी वही था जिसने शशि थरूर का केस भी उठाया। तो यहाँ पर आप कह दीजिए वो बीजेपी से बिलोंग करता है, वो किससे बिलोंग करता है, रिपब्लिक किससे बिलोंग करता है, एनडीटीवी किससे बिलोंग करता है, कोई और चैनल किससे बिलोंग करता है। बात चैनलों के बिलोंग करने की नहीं है। जब तक कि हम लोग अपने इस प्रथा से निकल कर किसी बंदे को इंसाफ नहीं दिलाएंगे, और उसके लिए ये जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज का जो गठन है, हम कौन सी एजेंसी के ऊपर विश्वास करें? हो सकता है कल को हम लोग सीबीआई पे भी विश्वास ना कर पाए, क्योंकि सीबीआई के पास चीज़ें पहुंचेंगी ही नहीं, तथ्य पहुंच के ही नहीं निकल पाए। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं तो आपने जो एविडेंसेस है वो आपने टेम्परिंग कर दिया है। अब हम लोग क्यों बोल रहे हैं, आप लोग के पास जवाब क्यों नहीं है? क्यों आप लोग भागकर इस चीज़ से बात नहीं कर पा रहे? क्यों आप हम लोग को काउंटर नहीं कर पा रहे? क्यों हमारे ट्वीट्स जो है महाराष्ट्र के अंदर जो लोग ट्वीट कर रहे हैं उनको उनको अरेस्ट किया जा रहा है? क्या है ये? क्यों अकाउंट डीएक्टिवेट करे जा रहे हैं? क्यों कर रहे हैं आप लोग ये? क्योंकि क्या सिर्फ और सिर्फ आप बिहार के इलेक्शंस की बात कर रहे हैं? महाराष्ट्र महाराष्ट्र की गवर्नमेंट से, ठाकरे की गवर्नमेंट से मैं भी सवाल पूछती हूँ, आदित्य ठाकरे का नाम क्यों है? क्या आप बताइए, क्या आदित्य ठाकरे को बचाने के लिए ये पूरा, ताकि उसकी इमेज अच्छी बनी रहे, क्या ये सारा गेम उसकी वजह से भी है? तो ये आप लोग को सोचना है। सोचने के लिए बातें बहुत है। जितना दबाएंगे आप लोग हमें, जितना दबाएंगे उतनी आवाज बुलंद होगी एसएसआर के लिए। और हम लोग जब तक इस चीज का सॉल्यूशन नहीं निकल जाएगा, पूरी बात निकल के सामने नहीं आ जाएगी, तब तक हम चुप नहीं बैठेंगे।